कि नमस्कार सर्विलांस खबर में आपका स्वाधत करता हूं चैनल को सब्सक्राइब करें आई ये चलते हैं विशेज खबर की तरफ कुरोना बैसिक महामारी जहां पूरा भी सुत्राहमाम त्राहमाम कर रहा है वही भारत की इस्तित इस बिमारी से कुछ हट तक बेहतर है सिसेना के हम बेटकर नगर जिला अधच नंत कुमार राडा ने बताया कि सोसल डिस्टेंसिंग और साफ सफाई मुख बचाव का तरीका है संभाब डाता द्वारा जब यहां पूछा गया कि महाराष्ट में सिसेना की सरकार है और सबसे ज्यादा करोना के मरीज वहाँ पर मिल रहे हैं तो जिला धच ने बताया कि इस्थित नियंत्रण में थी लेकिन मरकस दिल्ली से निकल कर जमाती लोग महाराष्ट की इस्थित को विगार दिया जिससे ज़्यादा संख्या आज देखने को महाराष्ट में मिल रहे हैं करोना से भारत जीतेगा या मुझे कोन विश्वास है हम लोगों को लाग डाउन का पालन अवस्थ करना चाहिए जिससे इस्थित को विगार में किया जा सकी पियर से एक रिपोर्ट महाराष्ट में हैं जन्पद अंबेकर नगर के जिला देश शिष्षेना के नंद कुमार राना जी हमारे साथ रहे हैं करोना पे आपके मैं कि बाते करता हूँ कि क्या बचाओ है किस तरीके से करोना से हम मात देकर जीत सकते हैं जी आप बताए बूहिए हमारा जो मानना है, हमारे देश के प्रमुख बुद्दिमानों का डात्रों का सक्का मानना है इसमें social distancing करकी ना तो भी शफाई करके लोगों से दूड़ this करके हैं भी हम इस लोग से बच सकते हैं इस करोना नामत महाभारी से बच सकते हैं और हमारा लगातार जब से करोना हमारे देश में आया है सबसे पहले हमने इस दिले में साबुन बटवाया मास्क बटवाया गरीबों को राशन दे रहे हैं लगातार और लोगों से सबसे सबसे ज़्यादा मामला महराश्ट से आ रहे हैं तो आप क्या उस पे कहना चाहेंगे देखे वो तो एक तरीके से हमारे गवर्मेंट को तब्लीकी समाज के लोगों में दिल्ली से निकल करके सबसे ज़्यादा तब्लीकी समाज के लोग महराश्ट पहुचे और उनके नाते सबसे ज़्यादा महराश्ट के नहीं कोरोना के पेसेंट पाए जा रहे हैं और आप देख हुएं घ्वूम घ्वूम करके वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों करोना देना चाहते हैं तब्लीकी समाथ के लोग जो की शामने नहीं आ रहे हैं सबसे ज़्यादा महाराष्ट वहुंचे इस नाते वहां के आप थे नंद कुमाराना जिला अध्यच्छे स्यूसेनाफ पार्टी के और आप कहना है तबलीकी जमात के लोगों ने कहीं न कहीं इस मामले को करोना मामले को ज्यादा बनाया और कैरियर के रूप में कारी किये हैं कैमरा पर संलाल जी चतुरवेदी के साथ अनुप कि वारी की लिए सब्लांस खबर को सब्क्राइब करें नमस्कार